एक क्वेशन परसंटेज इस प्रतिशत चाप्टर से है 2019 में पूचा गया ये इस चाप्टर से पूचा गया second question है first question हम last daily dose में solve किया बिल्कुल दोनों question similar है last daily dose का link वीडियो का description और comment section में दिया गया है जरूर देखियेगा अब चलिए solve करते हैं इस problem को राजू has 9,000 rupees with him and he wants to buy a mobile handset but he finds that he has only 75% of the amount required to buy the handset therefore he borrows 2,000 rupees from a friend then share statements दिये गया है देखो राजू के पास 9,000 rupees है और उससे वो एक mobile handset करीदना चाहता है लेकिन उसे पता चला mobile handset करीदने के लिए आवश्यक रासी है उसका केवल 75% उसके पास है मतलब 75% is 9,000 rupees ठीक है 75% है उसके पास 100% कितना होगा ठीक है proportions 75% by 100% ये मानलो x 9,000 by x परसंटेज परसंटेज कैंसल हो जाएगा अब cross multiplication adds into 75 is equal to 9,000 into 100 सीधा यहां से भी आप इस equation को लिख सकते हैं cross multiplication essentially ये इस form से आ रहा है मतलब दोनों quantities ये quantity 75% वाला quantity और 100% वाला quantity दोनों quantity proportions में हैं ओके तब ही आपको इस equation आ रहा है तो ये मत भूलिएगा दोनों proportions में हैं उसी से ही आ रहा हैं अब देखो 25,3 जा 25,4 जा 3,1 जा अब यहां एक्स डिरेक्ली भी लिख सकते हैं जैसे हम last problem में किया है 100 into 9,000 by 75 ठीक है 25,3 जा 25,4 जा 3,1 जा 3,3,000 जा ठीक है ये 12,000 आ गया ऐसे भी लिख सकते हैं इससे आ रहा हैं दोस्तों ये मत भूलिएगा तो mobile handset का price है 100% ओके वो हैं 12,000 रुपीज और उसके पास 9,000 हैं और फ्रेंड से 2,000 लिया हैं ठीक हैं 2,000 उधार लिया हैं ये हो गया 11,000 रुपीज अभी भी उसके पास कम हैं दोस्तो mobile handset खरीदने के लिए तो हमारा answer होगा ये राजू still does not have enough amount to buy the handset ओके अभी भी handset खरीदने के लिए पर्याप्त राशी नहीं है उसके पास तो बस answer ये हैं इतना simple problem है ठीक है कोई और section में नहीं मिलेगा percentages से 3 से 4 questions आते हैं दोस्तों बहुत easy रहते हैं 3 lectures half an hour each one and half to two hours में इस chapter को आप master कर सकते हैं कोई भी question आप solve कर सकते हैं ठीक है